नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ RAJNI SINGH और आप सबका स्वागत करती हूँ बिलीव इट में। तो विश्वास कीजिए, आपकी लाइफ वैसी होगी जैसी आप चाहते हो, बिल्कुल वही वाव और वंडरफुल वाली लाइफ जो हम सबको चाहिए। तो आज हम बात करने वाले हैं, क्या आप बात करते हैं इसी चीज पर। तो दोस्तों, जो भी हम बात करते हैं उसकी एक एनर्जी होती है, और एनर्जी जिस तरीके से हमारी एक एनर्जी है, आपकी एक एनर्जी है, और दुनिया में रखी हर चीज की, जो भी दुनिया में हर चीज है, उन सब की एक एनर्जी है और वो हमें अफेक्ट करती है। और इसी तरीके से जो हमारे थॉट्स होते हैं, जो हमारी बातें होती है, जो हमारे शब्द होते हैं, वो सब हमें अफेक्ट करते हैं। तो आज हम इसी पे बात करने वाले हैं। तो शब्दों की जो बात है, वहाँ पे दो तीन चीजें आती हैं, वो आपको बताती हूँ मैं। तो कुछ शब्द हम यहाँ से बोल रहे होते हैं, कुछ बातें हम यहाँ से मेंटली कर रहे होते हैं, शायद हम किसी से डिस्कस भी नहीं कर रहे होते। बहुत सारे लोग हैं जो बहुत जल्दी मुँह से नहीं बोलते, बट उनके माइंड में वो चीज चल रही होती है। तो हम वो वाली बातें भी लेंगे, और जो हम यहाँ से बोल रहे हैं वो भी लेंगे, और जो हम लिखते हैं वो भी है। तो ये तीनों चीजें, शब्द जो हैं, जो भी हम बातें करते हैं, वो तीनों चीजें काम कर रही होती हैं। अब इसका एक ऐसा एग्जाम्पल आपको देती हूँ जो आपको इजी होगा समझने के लिए। अगर ये शब्द हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होते तो जो हमारे जो मंत्र हैं, जो चैंट्स हैं, जो भी हम ईश्वर के सामने बहुत सारी बुक्स हैं या को, कोई भी, और हर धर्म में है वो, तो हम क्यों वो बोल रहे होते? क्योंकि उन सब में एक पावरफुल एनर्जी है। जैसे कि ओम बोलते हैं हम, तो ओम एक यूनिवर्सल एनर्जी है। ओम शब्द जो है यूनिवर्स में गूंज रहा है हर वक्त। तो ये जो है हर शब्द की, हर अक्षर की भी एक एनर्जी है। तो अब हम आते हैं अपनी जनरल लाइफ में कि ये जो शब्द हैं ये हमारे लिए कैसे काम करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात आप समझ लीजिए कि हमारी जिंदगी हम खुद बनाते हैं, हमारी जिंदगी कोई और दूसरा नहीं बनाता। तो हर चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। तो ये शब्दों की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी किसकी होनी चाहिए? हमारी। जो भी हम शब्द अपने मुँह से निकाल रहे होते हैं वो इस यूनिवर्स में जा रहे होते हैं और वही सेम एनर्जी हमारे पास वापस आ रही होती है, क्योंकि वाइब्रेशन जो है वो अट्रैक्ट करती है दूसरी वाइब्रेशन को और उसी तरीके से वो आपके पास वापस आती है। तो आप अपने आप से क्या बात कर रहे हैं, आप दूसरे लोगों से क्या बात कर रहे हैं, आप किसी चीज के बारे में क्या बात कर रहे हैं, हम ये तीन चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। आप अपने आप से क्या बात कर रहे हैं?
तो दोस्तों, बहुत आई थिंक हमारा मन ऐसा होता है कि हम कंटिन्यूसली हमारे माइंड में चैट चल रहा होता है। मुझे ये करना है, अभी मुझे ये करना है। शायद आप वो चीज़ बोल नहीं रहे होते हैं, मेरे को अभी ये चीज़ करनी है, यहाँ जाना है, ये चीज़ खरीदनी है, यहाँ पे काम करना है, इतने घंटे मुझे काम करना है, इसके बाद मैं रेस्ट कर सकता हूँ। सो ऑल these things तो हम जो जो भी बोल रहे होते हैं, वो यहाँ पर। तो हम बात करेंगे कि हम अपने बारे में क्या बातें करते हैं। क्या आप अपने आप को बोलते हो कि मैं तो बहुत कॉन्फिडेंट हूँ, मैं कोई भी चीज़ कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, मैं ये काम बहुत अच्छे से कर सकता हूँ, ये नहीं कर सकता हूँ। मैं इंट्रोवर्ट हूँ, मैं ज़्यादा बोलता नहीं हूँ, मुझे ये चीज़ करना पसंद नहीं है। तो ये जो क्या है, ये सब बातें हैं, आप अपने बारे में क्या राय रखते हो, आप अपने अपने लिए क्या बोलते हो। क्योंकि दोस्तों, जो भी आप बोलते हो अपने लिए, वही आपकी रियलिटी बनता जाता है। अब हम बात करते हैं कि आप अपनी फैमिली में क्या बोलते हो। हम फैमिली पे आते हैं ना, तो आप अपनी फैमिली में क्या बोलते हो? आपका भाई कैसा है, आपकी बहन कैसी है, आपकी मम्मी जो है वो बहुत आपको डांटती है या आपके मम्मी आपको बहुत ज्यादा प्यार करती है, आपके पापा बहुत ज्यादा गुस्से वाले हैं या आपके पापा आपको बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, या फिर अपोजिट, या एक जो माँ है वो अपने बच्चे को क्या बोलती है? क्या आप अपने बच्चे को बोलते हो तेरे से नहीं होगा, तू नहीं कर पाएगा ये, तू अच्छे मार्क्स नहीं ला पाएगा, मैथ्स डिफिकल्ट है, तुझे बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा, मैथ्स इज नॉट ईजी, तुझे ये ट्यूशन करना ही पड़ेगा तभी तू कुछ कर पाएगा, तू खेल, तू खेल, अच्छा तू खेलने जा रहा है, अच्छा तू गिर जाएगा। तो आप अपने बच्चों के बारे में क्या राय रखते हो? तो जो भी आप बोल रहे हो वो चीज आपके पास वापस आनी है। अब हम नेक्स्ट आते हैं, आप अपने जहाँ पे भी आप ऑफिस में जाते हो, आ, किस कुछ काम करते हो, कुछ वहाँ आपके सराउंडिंग्स जो सोसाइटी है उसके बारे में आपकी क्या राय है, राय है, ओपिनियन है? क्या आपको लगता है कि यहाँ जो चारों तरफ लोग हैं वो बहुत अच्छे हैं, या फिर आपको लगता है कि वो सब आपके दुश्मन है, या फिर आपको लगता है कि यार ये आदमी तो सही है बट ये ये बंदा सही नहीं है, मेरा बॉस बिल्कुल सही नहीं है, वो तो काम ही ऐसे देता है ना कि हो ही नहीं सकते। तो आपकी जो सराउंडिंग्स है उसमें क्या आपका ओपिनियन है? अब हम आते हैं यूनिवर्स पे, इस पूरे संसार पे, इस संसार में जो जीवन हम जी रहे हैं उसके ऊपर। क्या आपको लगता है कि ये जो जीवन है ये बहुत संघर्ष है, जीवन जीना जो है वो बहुत डिफिकल्ट है? बोलते हैं ना यार जीना तो बहुत ज्यादा मुश्किल है। कुछ लोग बोलते हैं ये जिंदगी एक क्या है, क्या बोलते हैं, बहुत कठिन है और हर एक स्टेप में बहुत मुश्किलें हैं। तो क्या आपकी इस लाइफ को लेकर भी ये ओपिनियन है? तो दोस्तों यहाँ पे मैंने जितनी सारी बातें बोली, अगर आप वैसा सोचते हो तो वही सेम चीज आपके पास वापस आएगी, क्योंकि वाइब्रेशंस मैच होती हैं और वो आपके पास आती है। तो अब करें क्या?
अगर आप ये चीज बोलते रहते हो कि लाइफ डिफिकल्ट है, तो दोस्तों आपके हर कदम पे आपको ये लाइफ डिफिकल्टी मिलेगी। अगर आप बोलते हो यार मेरी जिंदगी तो मजेदार है, मेरी जिंदगी तो वंडरफुल है, तो आपको आपकी जिंदगी वंडरफुल ही मिलेगी। तो मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो आप बोलते हो वही आप क्रिएट करते हो। You are the creator of your own life, nobody else. किसी को ब्लेम मत करो, क्योंकि आप अपनी लाइफ के क्रिएटर खुद हो। और शब्द एक ऐसी एनर्जी है जो हम दिन भर, आप किसी से कैसे बातें कर सकते हो, किसी, किसी भी इंसान से आप कैसे बातें कर सकते हो, इन शब्दों के थ्रू बातें करते हो आप। तो ये ऐसी पावरफुल एनर्जी है कि अगर आप किसी के बारे में ये चीज सोचते हो कि ये बंदा जो है ना बहुत डिफिकल्ट है, ये बिल्कुल समझ में नहीं आता मुझे, इससे मेरे से बात नहीं होती है, ये तो आपकी लाइफ में वही चीज सेम उसकी तरफ से भी आएगी, क्योंकि आपका थॉट प्रोसेस ये है, आप उसको ऐसी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी भेज रहे हो और सेम आपके पास रिटर्न होके आएगी ही आएगी। तो दोस्तों क्यों ना इसको हम चेंज करें। अगर आप अपने बच्चों के बारे में गलत राय रख रहे हो कि इसको मैथ्स नहीं समझ में आती, बहुत सारे लोग बोलते हैं ना ये तो दुबला पतला ही है, इसको कितना भी खिला लो ये मोटा नहीं होता, ऐसे लोगों के बारे में राय रहती है, इसको कितना भी खिला लो ये मोटा नहीं होता, ये सुबह जल्दी उठ ही नहीं सकता। आप अपने बच्चों को जो ब्लेसिंग दे रहे हो ना वो गलत है, और जो भी आपके शब्द है ना वो एक ब्लेसिंग है। तो जैसे ही आप ये चीज बोलना शुरू करते हो आपकी लाइफ में वो चीज होनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों चाहे आप अपने बच्चों के लिए बोल रहे हो, चाहे आप अपने हस्बैंड के लिए, चाहे वाइफ अपने हस्बैंड के लिए, बहुत सारी वाइफ यार ये तो ना ये करते ही नहीं है, इनसे तो ये होता ही नहीं है। और हस्बैंड भी अपने वाइफ के बारे में ये बस इतना ही कर सकती है, ये बस बोलती रहेगी लोगों से। तो आप किसी के बारे में भी, या फिर सबसे पहले हम शुरू करते हैं हम अपने बारे में क्या जो बोलते हैं उसको कैसे चेंज करें। क्योंकि दोस्तों पहले हमें पता करना है, जो कि मैंने आपको बता दिया, और इसके बाद अब चेंज होना है हमको। तो हम चेंज कैसे हों? दोस्तों हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज मैं बोल रही हूँ, मैं एक स्टूडेंट हूँ और मैं अपनी पढ़ाई के बारे में बिल्कुल सही बातें नहीं करती। लाइक like, जब मैं छोटी भी थी तो हमारे सराउंडिंग्स में सब लोग बोलते maths is very difficult, maths बहुत डिफिकल्ट है। और फिर आपके माइंड में वो थॉट चला जाता है और आप भी सेम चीजें सोचने लगते हो, मैथ्स डिफिकल्ट है, और हर कदम पे आपको मैथ्स डिफिकल्ट लगनी शुरू हो जाती है। इसी तरीके से आप किसी भी सब्जेक्ट के बारे में ले सक-, ले सकते हो जो आपके लिए डिफिकल्ट लग रहा है, या फिर कोई चैप्टर ही ले लो कि ये चैप्टर ना यार बड़ा डिफिकल्ट है। अगर आपने ये चीज सोच ली है दोस्तों, कुछ भी कर लो वो आपको डिफिकल्टी लगेगा, भले ही वो बहुत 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 आसान हो तो भी आपको वो डिफिकल्ट लगेगा। That means क्या, हम इस रियलिटी को चेंज करेंगे जो हम अभी बोल रहे हैं। अगर आपको आपकी लाइफ को ना बेटर करना, अपनी लाइफ में वो चीज लानी है जो कि अच्छी है आपके लिए, तो आपको चेंज करने पड़ेंगे अपने शब्द, यहाँ से भी और यहाँ से भी। तो बोलना शुरू कीजिए, जो भी डिफिकल्ट लगता है आपको सब्जेक्ट बोलिए। It's so simple यार, ये तो बहुत इजी है। अभी लग रहा है आपको डिफिकल्ट, बोल के देखिए। कंटिन्यूअस आप एक दिन, दो दिन, दस दिन, ग्यारह दिन जैसे ही आप बोलते रहेंगे, आपको डिफिकल्ट लग रहा होगा, अभी करने में भी डिफिकल्ट लग रहा होगा, पर बोलना शुरू कीजिए। यार बहुत, हम मैथ्स का एग्जांपल ले रहे हैं तो मैथ्स बोलते हैं, maths is so simple, maths is so easy यार, जल्दी जल्दी हो जाता है, दूसरी चीजों में तो याद करना पड़ता है, ये नहीं करना पड़ता, वो नहीं करना पड़ता, और मैथ्स में तो फटाफट करो और उसके बाद काम खत्म। तो आपको जो भी चीज आपकी लाइफ में मुश्किल लग रही है, डिफिकल्ट लग रही है, उसको आपको चेंज करना है और ऐसे बोलना है। अगर आपको लगता है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, ठीक है, नहीं है, रोज बोलना शुरू कीजिए, मिरर के सामने खड़े हो जाइए, बोलिए I am confident, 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 I am confident. देखिए, बोल के देखिए, सुबह शाम दोपहर जब भी आप मिरर के सामने खड़े हुए बोलिए I am confident. अगर आपको किसी चीज से डर लगता है, आप उसका अपोजिट बोलना शुरू कीजिए, अरे इसको देखकर तो मुझे मजा आ जाता है, इसको देख के तो मुझे मजा आ जाता है। अगर आपको लगता है कि आपके अंदर एनर्जी नहीं है और आपको और ज्यादा पावरफुल बनने की जरूरत है, तो बोलिए I am a powerful soul, I am a powerful soul. क्योंकि ये शब्द हाई वाइब्रेशन वाले शब्द हैं, मतलब ये आपको, आपकी वाइब्रेशन हाई हो जाएगी, और जब आपकी वाइब्रेशन हाई हो जाएगी तो आप सारी दुनिया से वो हाई वाइब्रेशन वाली चीजें अपने और अट्रैक्ट करोगे। तो हम नेक्स्ट चीज पे आते हैं। आप अगर अपने, आप देखिए कि आपकी लाइफ में कोई एक ऐसा बंदा होगा जिसको आप बहुत ज्यादा पसंद करते हो, आप लोगों कि वाह यार ये तो कितना अच्छा है, क्योंकि और उसकी तरफ से भी आपको सब कुछ अच्छा अच्छा मिल रहा है, because you are giving good vibration to him, तो वो सेम चीज आपके पास रिटर्न होके आ जाएगी। सेम चीज आप एक दूसरा पर्सन लीजिए जिसके बारे में आपकी राय अच्छी नहीं है, तो आपको वही चीज मिलेगी। सपोज आपका बॉस है और वो आपको बहुत दिन काम देता रहता है और आप परेशान होते रहते हो, तो आपकी उसके बारे में क्या राय है कि वो अच्छा नहीं है, वो बहुत डिफिकल्ट काम देता रहता है, मैं तो उससे परेशान हो गया, वो मुझे टाइम नहीं देता। आप दस दिन ग्यारह दिन बोल के देखिए, मेरा बॉस दी बेस्ट है एंड मेरा और उसका कम्युनिकेशन इतना अच्छा है, वो इतना अच्छा है, वो मेरे लिए इतना ज्यादा सोचता है, मैं भी उसके बारे में उतना ही अच्छा सोचता हूँ और हमारा जो बॉन्डिंग है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। आप रोज इसे बोलना शुरू कीजिए, मतलब आप अपने नेगेटिव वाइब्रेशन को पॉजिटिव कर रहे हैं यहाँ पर, और फिर देखिएगा ना आपकी लाइफ में क्या चेंज होगा। पर करना दोस्तों आपको ही पड़ेगा। बोलिए, चेंज कीजिए अपनी लाइफ अपने शब्दों के थ्रू, अपने बच्चों को ब्लेसिंग देना शुरू करिए।
अपने बच्चों को अगर उससे कोई चीज नहीं हो रही है तो भी जब वो कर रहा है तो उसको बोलिए वाह कितना अच्छा। सो, दोस्तों, आपके बच्चों को आप ब्लेसिंग्स देना शुरू कीजिए, अपने आप को आप ब्लेसिंग देना शुरू करिए और आप इस संसार में जिस चीज से भी आपको लगता है कि प्रॉब्लम है, आप उस चीज को ब्लेसिंग देना शुरू कीजिए। ब्लेसिंग क्या है? हमारे थॉट। आप अपने बच्चों को बोलना शुरू करिए कि तुम ये काम बहुत अच्छा कर सकते हो। अगर वो अभी नहीं कर रहा ना तो भी वो करना शुरू कर देगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका अपने हस्बैंड के साथ, अपने सासू माँ के साथ, अपने फ्रेंड के साथ, किसी के भी साथ आप अपना रिलेशन अच्छा करना चाहते हैं तो आप अपने थॉट प्रोसेस को चेंज कीजिए। आप उनके बारे में अच्छा सोचना शुरू कीजिए। आप उनकी अच्छाई लीजिए और अच्छाई सोचना शुरू कीजिए, क्योंकि हर आदमी में अच्छाइयां तो होती हैं। तो मतलब आप अपने शब्दों से कुछ भी बढ़िया कर सकते हो, बिल्कुल एक्सेलेंट कर सकते हो, बिल्कुल वंडरफुल कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, सिर्फ जिस चीज के बारे में भी आपको नेगेटिव फीलिंग आ रही है, जो चीज भी आपको लग रहा है कि आपकी लाइफ में आ नहीं रही है, उसके बारे में एक अच्छा, एक अच्छा वाला सोच आपको क्रिएट करना है। और ये जरूरी नहीं है कि आपको अभी आ रही है, बट आपको करना है। आपको अपने माइंड में जिस चीज के भी बारे में आपको नेगेटिव थॉट आ रहा है, आप उसके अपोजिट थॉट क्रिएट करिए और बोलिए कि ये कितना अच्छा है। सपोज आपका एक फ्रेंड है और आपको उसके बारे में कोई अच्छी फीलिंग नहीं आ रही, उसके बारे में सोचना शुरू कीजिए कि ये कितना अच्छा काम करता है, इसका काम करने का तरीका कितना बढ़िया है, ये मेरे साथ कितना अच्छा है, ये मेरी कितनी हेल्प करता है। आप सेम वे किसी के लिए भी, किसी चीज के लिए भी कर सकते हो। आपको सपोज आपको लगता है कि एक कार है और आप उसे लेना चाहते हो, बट आप उसे ले नहीं पा रहे हो, तो आपका क्या थॉट प्रोसेस रहता है, बहुत महंगी कार है, इतनी बड़ी कार लेके क्या करेंगे, हम छोटी वाली से का, काम चला लेंगे। तो आपको लेना है वो, बट आपके मन में क्या सोच है कि आप ये ले नहीं सकते हो क्योंकि ये बड़ी है, ये ज्यादा महंगी है। थॉट प्रोसेस चेंज करिए और बोलिए वाह क्या मस्त वाली कार है यार, और मैं ये कार लूंगा ही लूंगा क्योंकि इसमें इतने अच्छे फीचर्स हैं, ये मेरे पास आएगी तो मैं इसे बहुत बढ़िया तरीके से चलाऊंगा। तो जिस चीज के बारे में भी आपको नेगेटिव फीलिंग आ रही है, आप उसके बारे में एक पॉजिटिव थॉट प्रोसेस अपने माइंड में क्रिएट करना शुरू कीजिए। किसी भी चीज के बारे में, ये आप चीज के बारे में लगा सकते हो, किसी पर्सन के बारे में लगा सकते हो, या अपने बारे में भी लगा सकते हो। क्योंकि कभी-कभी तो बहुत बार ऐसा होता है कि हम ही अपने आप को खुद ही इतना डाउन समझ लेते हैं और सारा, सारी दुनिया फिर हमें वैसे ही समझना शुरू कर देती है। तो क्या करना है, अपने शब्दों पे काम करना है, अपने शब्दों को पॉजिटिव और हाई वाइब्रेशन वाला बनाना है। अपने शब्दों को ऐसा बनाना है कि आप अपने आप को खुद आशीर्वाद दे रहे हैं, आप इस दुनिया को आशीर्वाद दे रहे हैं, मीन्स ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। और जब आपके शब्द ब्लेसिंग हो जाएंगे तो आप सोचिए कि आपकी लाइफ कितनी वंडरफुल हो जाएगी। तो दोस्तों, शब्दों पे काम करना मत भूलिए। डेली अपने शब्दों पे 10 मिनट 15 मिनट लगाइए और अपनी लाइफ को इंस्टेंटली चेंज होता हुआ आप देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओम शांति।